ChalChitra Abhiyaan की और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं।
मीटर की तो ज़रूरत नहीं होनी चाहिए जब बिजली फ्री होगी।
हम्म हम्म
मान लीजिए जब दस हार्स पावर पर उस पर छूट करके दोबारा साढ़े बारह हार्स पावर कर दी तो कैसे किसान भरोसा कर ले कि अब मीटर लगा के दोबारा बोल देने कि मीटर के हिसाब से निकाल दो इनके बिल।
हम्म हम्म
नो नहीं इसे
हम्म हम्म हम्म।
अगर चौबीस में वोट लेनी तो इन्हें करना पड़ा, नहीं किसान कब तक बर्दाश्त करेगा।
CCA में आपका स्वागत है। हम अभी Shamli ज़िले के ऊंचा गांव में हैं। यहाँ पर पिछले दिनों में एक बहुत बड़ी घोषणा हुई थी कि किसानों का जो ट्यूबवेल का जो बिल होता है, किसानों के जो ट्यूबवेल के बिजली का बिल होता है, उसको पूरी तरह से मुफ्त किया जाएगा। एक तरफ बिल्कुल एक खुशी की लहर जहां दिखी थी किसानों में, लेकिन उसी के बाद कुछ शर्तें साथ में ऐसा लगा कि लागू हुई। एक शर्त ये थी कि पिछला जो बिल था, अ, फरवरी तक का जो बिल था किसानों की बिजली का, वो उनको भुगतान उसका करना पड़ेगा। और दूसरी, दूसरी शर्त ये थी कि ट्यूबवेल पर पहले मीटर लगेगा, उसी के बाद बिल माफ़ी होगी। इस पर थोड़ी सी किसानों के बीच में काफ़ी हलचल पैदा हो गई है कि अगर मुफ्त में मिल ही रही है बिजली तो फिर ट्यूबवेल में मीटर लगाने का क्या मतलब। और उसी के साथ साथ एक और जो बड़ी चीज़ पिछले दिनों में हुई है कि दो दिन पहले यहाँ पर, अ, Shamli ज़िले में, अ, बहुत तेज़ बारिश हुई है, जिसकी वजह से जिनकी खड़ी गेहूं थी काफ़ी हद तक बर्बाद हो चुकी है। तो इन्हीं सारे मुद्दों पर आज अपने किसानों से हम बात करते हैं। राम राम। तो जी, नाम अपना?
राम राम जी। अनिल चौहान।
अनिल साहब, ये बताइए कि सरकार की घोषणा हुई थी कि बिजली मुफ्त मिलेगी, ट्यूबवेल की बिजली, जो खेतों की जो ट्यूबवेल की बिजली है वो मुफ्त मिलेगी, उसके बारे में क्या वो अभी तक अ, लागू हुआ है आप लोगों के बीच में?
नहीं, अभी कोई लागू नहीं हुआ।
नहीं।
और विभाग भी ये कह रहा है हमारे यहाँ कोई सूचना नहीं है इसकी।
अच्छा, विभाग भी कह रहा है कि आदेश नहीं आए हैं।
को, कोई आदेश नहीं है इसका।
ठीक है। एक जो बड़ी-बड़ी कुछ पंचायतें भी हुई थी पीछे किसानों की यहाँ पर, उन पंचायतों में ये बोला गया कि भाई, अ, वहाँ पर ट्यूबवेल पर मीटर लगाने की बात हो रही है और कहने सिर्फ तभी मिलेगी बिजली मुफ्त। ऐसा आपके बार यहाँ क्या ट्यूबवेल पर मीटर लग रहे हैं?
मीटर बहुत बड़े क्षेत्र में लग चुके और जो बाकी रह रहे वे भी लगा ही रहे करीब करीब।
हम्म। हम्म। हम्म, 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 हम्म,
काम चल ही रहा मीटर का, लगा ही रही इन्हें भी। फिर मीटर की तो ज़रूरत नहीं होनी चाहिए जब बिजली फ्री होगी तो मीटर क्या करेगा उसमें।
हम्म, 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 हम्म। तो आपको अंदाज़ा है कितना लगभग बिल बनेगा अगर जिस ट्यूबवेल की आपकी जिस तरह के ज़रूरतें हैं यहाँ पर गन्ने की खेती के लिए?
ये तो कई आ, मीटर लगे हुए हैं कुछ किसान भाइयों के मेरे यहाँ भी, उनके पाँच पाँच छः छः हज़ार रुपये पर मंथ का बिल हाँ बन रहा है।
हम्म, हम्म। अच्छा, बन रहा है। हम्म। अच्छा, तो अभी क्योंकि मुफ्त की घोषणा नहीं हुई है, साथ में मीटर लग गए हैं, तो उनके अभी मीटर के हिसाब से ही लग रहे हैं?
नहीं नहीं, पिछला तो वही ले रही गवर्नमेंट जो लेने लग रही थी आधी छूट पे, वही अदा कर रही किसान भाई सब।
हम्म, हम्म, ठीक, हम्म। अच्छा, अभी एक और चीज़ बताइए कि यहाँ पर हम देख रहे हैं बहुत, अ, गेहूं की फसल जो खड़ी हुई थी काफ़ी शायद बर्बाद हुई है, जो अचानक बारिशें पड़ी हैं। ये पिछले साल भी ये क्या आपको दिक्कतें रही हैं, खास करके ये जो बारिशें अचानक जो प्रकृति अपने नियमों के हिसाब से नहीं चली है पिछले कुछ सालों में?
चलो ये देखो, ये तो प्राकृतिक आपदा है किसान के लिए, सरकार इसमें कुछ सोचेगी तो कुछ राहत मिल जाएगी।
हम्म, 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 हम्म।
वैसे है प्राकृतिक आपदा है, गेहूं की फसल तैयार हुई हुई जो है नीचे पड़ी है और इसमें तो बहुत ही कम गेहूं निकलेगा, बहुत ही कम।
हम्म, हम्म। हम्म।
मैं कल बिजली घर गया था और पिछला मैं सारा बिल अदा करके आया।
हाँ जी। हम्म।
उन, हमने पूछा उन तो मतलब आगे क्या है, जैसे घोषणा कर रखी सरकार ने, हमारे पास कोई आदेश नहीं है।
कोई आदेश ही नहीं है। तो यहाँ पर अभी आपको ऐलान हुआ था सरकार का कुछ दिन पहले कि बिजली मुफ्त की जाएगी ट्यूबवेल की, आ, लेकिन आपको वो मिला है उसका फ़ायदा अभी तक?
अभी तक कोई फ़ायदा नहीं मिला जी।
कोई फ़ायदा नहीं मिला।
नहीं जी।
ये भी बोला गया है कि इसी शर्त पर मिलेगी कि अगर किसान अपने ट्यूबवेल पर आ, मीटर लगाएगा बिजली का। आपके यहाँ पर अभी तक मीटर लगा है, आप तक आई है सरकारी विभाग?
नहीं जी, लेकिन जब एक बात तो बताइए श्रीमान जी आप, जब मुक्ति कर दी सरकार ने बिजली तो उसमें मीटर का क्या रोल रहेगा जी?
हम्म। हम्म, हम्म।
तो ये तो विश्वास नहीं है फिर सरकार पे हमने तो।
हम्म, हम्म, हम्म।
मान लिया मीटर लगा के उन्हें बोल दिया कि नहीं भाई अब तो मीटर के हिसाब से बिल निकालना है, तो आप देख ही रहे हो किसानों का, देखो बारिश कैसे टाइम पर हुई, आप सब देख लो, सब फसल ध्वस्त हो गई है नहीं जी।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। गेहूं बर्बाद हो गए इस बार।
हाँ जी, तो बताइए ये टेम टेम पे ऐसे ही ऐसे ही पीछे मुंजी हो गई थी ख़राब धान की फसल जी, तो बताइए फिर कैसे पूरा पड़ेगा किसान आदमी।
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
मान लिया चलो कोई दस बीघा भी किसान है, उसकी ट्वेल नारी हुई होगी इसलिए तो बिल भरेगा या अपने बच्चों को पालेगा जी।
तो अभी आप कितना, मतलब ट्यूबवेल पर अभी तक तो एक फिक्स्ड बिल होता था म-, सा-, महीने का, वो कितना था आपका, कितना था?
जी जी लगभग जो साल भर में मार्च से मार्च भरते हैं ना जी, तो इक्कीस हज़ार रुपये का।
हम्म। इक्कीस हज़ार रुपये का, तो मतलब महीने में हज़ार से कम, अ, दो हज़ार से कम ही थोड़ा, ठीक है।
नहीं सरकार ने देखो जी कुछ छूट करी थी, लेकिन छूट करने के साथ साथ सरकार ने दस हार्स पावर की थी और साढ़े बारह हार्स पावर की कर दी, तो वहीं के वहीं कर दिया जी बिल।
हम्म। हम्म, हॉर्स पावर बढ़, हम्म। हम्म, हम्म।
तो उसमें सरकार ने क्या छूट दी किसान से? कुछ भी नहीं।
तो वो लेकिन अगर आप कह रहे हैं, हम्म, हम्म, तो हम्म, अच्छा, हॉर्स पावर मतलब उतने पर ही कर दिया उन्होंने, तो सब्सिडी उस तरीके से कम नहीं है।
अब तो साढ़े बारह ही कर दी ना, दस की दी ना, दस की दी जी, साढ़े बारह की कर दी दोबारा, तो फिर बिल, फिर बिल वहीं पे आ लिया जी। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, जैसे कम की थी ना जी इन्होंने चुनाव उसमें मुद्दे में जी, तो वैसे ही उन्होंने दस हार्स पावर थी पहले, तो नहीं जा साढ़े बारह कर दी, तो बिल फिर वहीं पे आ गया जी।
हम्म, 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 हम्म। ये जो पूरा अगर सरकार कह रही है कि हमें, आ, आपको बिजली तो मुफ्त मिल जाएगी लेकिन उसमें आपको मीटर लगाना पड़ेगा, क्या आपको भरोसा नहीं है पूरी तरह से इस बात पर?
नहीं जी, भरोसा नहीं है।
हम्म,
मान लीजिए जब दस हार्स पावर पर उस पर छूट करके दोबारा साढ़े बारह हार्स पावर कर दी, तो कैसे किसान भरोसा कर ले कि अब मीटर लगा के दोबारा बोल दिया कि मीटर के हिसाब से निकाल दो इनके बिल, तो बताइए किसान कैसे करेगा।
हम्म, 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 हम्म,
तो आप सब जानते हो, देखो जैसे कुछ ये मौसम इस ऐसे ऐसे टाइम पर ख़राब हो रहा जी, पीछे मुंजी धान खराब हो गया, अब गेहूं की फसल होगी, तो किसान कैसे करेगा।
हम्म, हम्म, हम्म। ठीक है, ये बताइए, आप कह रहे हैं 24 के चुनाव के लिए घोषणाएं हो रही हैं, बहुत सारे किसानों ने यहाँ पर भी, अ, इस बेल्ट में अगर हम देखें, खासकर कि 22 के चुनाव में भी, अ, वहाँ Shamli की तरफ लिलौन से आगे जाएं तो वहाँ पर तो किसानों के कम ही वोट पड़े थे इस बार योगी सरकार को, लेकिन इस बेल्ट में कांधले के इस तरफ के आप लोगों ने खुल के वोट
हमने तो खुल का वोट दी थी योगी की,
खुल
दे है
खुल का वोट दी थी कभी
के दी थी जी।
ना, वही मैं कह रहा हूँ।
बीजेपी से बहुत सपोर्ट करा था जी और फुल खुल के वोट दी थी हम लोगों ने।
हम्म, हम्म। तो क्या ये चाहे मोदी सरकार हो चाहे योगी सरकार हो, ये डबल इंजन सरकार जो बार बार कहते हैं, वो क्या खड़ी उतरी है किसानों के वादों पर?
नहीं उतरी नहीं।
नहीं जी, खरी नहीं उतरी जी, हमको भी नीचे देखना पड़ रहा जी।
हम्म,
दूसरी पार्टी वाले हमसे नो बोलते हैं कल आपने वोट दी सी क्या मिला, कुछ भी नहीं जी।
हम्म, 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 हम्म,
मान लीजिए भी इन्होंने फ्री घोषणा कर दी तो उसमें मीटर का तो कोई रोल नहीं रहा जी, तो उसको ठहर फ्री कर देना चाहिए।
हम्म, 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 हम्म,
अगर चौबीस में वोट लेनी तो इन्हें करना पड़ा, नहीं किसान कब तक बर्दाश्त करेगा। मान लिया हम दे रहे कई साल कई योजना हो ली, इनसे वोट डाल ले बीजेपी पे, लेकिन एक दिन हम भी हाथ खड़े कर देंगे क्यों किसान है जी कब तक चलेगा।
हम्म, हम्म।
मतलब आपसे बताया दो साल की लागत लग रही है, एक साल की गन्ने में फिर दूसरे साल की लागत लगाओ, और जब दो साल के बाद पेमेंट मिल रहा तो कैसे कैसे करेंगे जी। मान लिया हमने इस पे खेत पे निर्भर है, अपनी किसान तो अपनी खेत के ही निर्भर है ना जी, खेती पे ही, तो वो कहाँ से लाएगा।
हम अभी Shamli के ऊंचा गांव में थे और किसानों से हम यहाँ बात कर रहे थे। आ, ये बात ज़रूर है, एक बहुत बड़ा सवाल किसानों के दिमाग में है कि अगर यहाँ पर बिजली ट्यूबवेल में मुफ्त देने की बात हो ही रही है तो फिर मीटर लगाने का सवाल क्यों ही खड़ा हो रहा है? ये सवाल क्यों खड़ा हो रहा है? क्यों? और इसी चीज़ को लेकर बड़ी-बड़ी पंचायतें भी यहाँ किसानों की हुई हैं। यहाँ पीछे ही ऊंचा गांव से ही थोड़ा आगे जाके कंडेला में भी इसी चीज़ पर एक बहुत बड़ी पंचायतें हुई थी किसानों की, और अभी भी बहुत जगह बाकी इलाकों में भी Shamli मुजफ्फरनगर में इन चीज़ों को लेकर पंचायतें किसान की हो रही हैं। क्या समाधान निकलेगा? क्या ये टकराव किसानों का और सरकार का बना रहेगा या फिर कुछ समाधान निकलेगा और सरकार ट्यूबवेल में अपने मीटर लगाने की इस शर्त को वापस लेगी? इन्हीं खबरों को और जानने के लिए CCA के साथ आप लोग जुड़े रहें। शुक्रिया।